आज हम बनाएँगे मटर पनीर की बिल्कुल सिंपल तरीके से सब्ज़ी, जिसमें बिल्कुल कम तेल में बनाएँगे। मटर पनीर की सब्ज़ी बनाने के लिए चार टमाटर और चार ही प्याज, कुछ लहसुन, अदरक, एक पाव पनीर और एक आधा किलो के करीब मटर हैं। पनीर को अपनी पसंद से पीसेस में काट लेंगे। जार में अदरक, मिर्च, लहसुन और प्याज को काट कर चॉप कर लेंगे। मतलब ग्राइंड नहीं करना, पतला चॉप करना है। ये प्याज हमारा अदरक, लहसुन, प्याज, हरी मिर्च चॉप हो गए हैं। और टमाटर को भी हम ग्राइंड कर लेंगे। टमाटर को तो हम ग्राइंड करेंगे, चॉप नहीं करेंगे। लीजिए, टमाटर हमारे ग्राइंड हो गए हैं। कुकर में एक बड़ा चम्मच तेल लेंगे। तेल अच्छे से गर्म हो जाए तो उसमें दो तीन लौंग, ज़रा सी दालचीनी डालेंगे और थोड़ा सा ज़ीरा डालेंगे। जीरा चटक जाए तो इसमें हम प्याज डाल देंगे। जो हमने चॉप करके रखे थे वो प्याज हम इसमें डाल देंगे। इसे हम भूनेंगे। गोल्डन ब्राउन होने तक इसे भून लेंगे प्याज को। प्याज को चलाते हुए भूनेंगे, नहीं तो प्याज जल जाएँगे। बीच बीच में चलाते रहेंगे। एक कटोरी में सूखे मसाले ले लेंगे, नमक, मिर्च, हल्दी और धनिया पाउडर। और थोड़ा सा पानी डालेंगे उसमें। एक कड़छी के करीब पानी डालेंगे और उसको चम्मच से अच्छे से मिक्स कर लेंगे। इस तरह से मसाले डालने से सब्ज़ी में खुशबू अच्छी आती है और मसाले जलते नहीं हैं एकदम से।
प्याज हमारे भून गए हैं, अब हम इसमें मसाले डालेंगे जो हमने घोल के रखे थे पानी में थोड़े से। इसे से थोड़ा सा चलाते हुए अच्छे से भूनेंगे ताकि मसाले जो हैं सब्ज़ी में कलर छोड़ दें, अच्छे से भुन जाएँ। उसी कटोरी में थोड़ा सा पानी और डालकर वो डाल देंगे ताकि प्याज भी सॉफ्ट हो जाएँगे और सारे मसाले कटोरी में से आ गए सब्ज़ी में। प्याज का मसाला हमारा अच्छे से भुन गया है और ग्राइंड किए हुए हमें टमाटर डालने हैं। नीचे टमाटर डाल दिए हैं, अब इस मसाले को भी हम अच्छे से भूनेंगे। बीच बीच में चलाते हुए मसाले को अच्छे से भूनेंगे। जब तक मसाला अच्छे से ऑयल ना छोड़ दे। ऑयल तो कम ही डाला है, एक्स्ट्रा दिखेगा नहीं भूनने के बाद भी।
मसाला भुन गया है। ये 300 ग्राम मटर है, ये हम डाल देंगे इसमें। और पानी आप जितनी आपने ग्रेवी या थोड़ी पतली तरी रखनी है उस हिसाब से डालें। मैं पौना गिलास पानी डालूँगी। ये पौना गिलास पानी मैंने इसमें डाला है। आप चाहो तो पा, पानी थोड़ा सा और डाल सकते हैं इसमें, पर मैं और नहीं डालूँगी पानी। अब इसमें हम पनीर डाल देंगे। पनीर डालते हुए वीडियो मेरे से क्लिप नहीं, कैमरा ऑन करना भूल गई थी, तो ये पनीर भी डाल दिया इसमें। और इसमें हम अब तीन विसल लगाएँगे, दो या तीन। मेरा छोटा कुकर है इसलिए तीन लगाऊँगी। अगर आप बड़े पाँच लीटर के कुकर में बना रहे हैं तो एक विसल भी बहुत है। चलिए स्टीम निकल गई है। आप देखिए हमारी सब्ज़ी कैसी बनी है। लीजिए मटर पनीर की सब्ज़ी हमारी तैयार है। देखेंगे मटर हमारे सॉफ्ट हो गए कि नहीं। ये देखिए मटर हमारे सॉफ्ट हो गए हैं और पनीर भी अच्छा। अब सब्ज़ी में खूब सारा धनिया डालेंगे हरा और मिक्स कर देंगे। अब आपको मेरी ये रेसिपी कैसी लगी मटर पनीर की, मुझे कमेंट्स करें। और अगर अच्छी लगी तो लाइक करें, अच्छी अगर नहीं लगे तो डिसलाइक भी करें। एक बार इस तरह से रेसिपी ट्राई ज़रूर करें और कैसी बनी आपकी सब्ज़ी वो भी ज़रूर कमेंट्स करें।
रेसिपी अच्छी लगी हो तो लाइक, शेयर, सब्सक्राइब करें। और पूरी वीडियो देखने के लिए थैंक्स.